Hello what's up guys my name is Binod Bahadur Thapa and बताना चाहूँगा गाइस आज का बहुत ज़्यादा औसम होने वाला है बिकॉज आज हम देख रहे जा रहे हैं my images section in our React e commerce website. जी हाँ गाइस, तो कल के वीडियो में आप देख सकते हो कुछ हमने इतना देख चुका है, बहुत ही ज़्यादा औसम हमें ये लग रहा है। आज हम इस वीडियो में देखेंगे ये वाला जो पर्टिकुलर सेक्शन है जिसमें आपको ये सारी इमेजेस दिखाई दे रहा है वो हम कैसे अचीव कर सकते हैं with the help of React. Again H T M L C S S आप मत बोलिएगा, ये रिएक्ट के थ्रू हम कर रहे हैं इसको, ठीक है। ऑलराइट, तो देखिएगा इसमें यहाँ पे चलता हूँ एंड आप देख सकते हो कल के वीडियो में ऑलरेडी मैंने इमेजेस बेसिकली माई इमेज करके एक कंपोनेंट क्रिएट किया था एंड उसमें एज अ प्रॉप्स मैंने इमेज पास कर चुका है। एंड इस इमेज में अगर आप देखोगे तो ये एक ऑब्जेक्ट है, basically array of an object, जिसके अंदर ये चार इमेजेस ऑलरेडी है। तो इन चार इमेजेस के साथ मुझे खेलना है एंड ये वाली जो फंक्शनैलिटी जो हमें अमेजॉन में भी मिलता है उसको अब हमें अचीव करना है। तो कैसे होगा देखिए, उससे पहले इतना बताना चाहूँगा कि इस सारा कंप्लीट प्लेलिस्ट मैंने ऐड कर चुका है। Source code बिल्कुल फ्री है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। तो उसी बात पे गाइस सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। We are very close to five lakh subscriber, सिर्फ गाइस चार हज़ार बाकी है, तो ये जल्द से जल्द हो सके तो आजकल में कर देते गाइस अब। एंड प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है, ठीक है। और लाइट तो गाइस मैं यहाँ पे चलता हूँ, पास किया है, ठीक है, ये छोटू वाला कॉपी करनी है, यहाँ पे डायरेक्टली हम उसको डिस्ट्रक्चर कर रहे हैं इस तरीके से, ठीक है। और राइट परफेक्ट, मेरा ये काम हो गया है। अब एक काम करता हूँ कि मेरा यहाँ पे ये जो स्टाइल कंपोनेंट वाला जो कोड है उसको मैं कॉपी करता हूँ, क्योंकि वो जो खेल है जहाँ पे वो क्लिक करने पे आपको उस तरीके से दिखाई दे रहा है वो आप ऑब्वियसली सी एस एस है एंड हमारे केस में वो स्टाइल कंपोनेंट है, ठीक है। तो गाइस अब सिंपली ये रिटर्न वाला जो पोर्शन है मैं यहाँ पे हट चलता हूँ। यहाँ पे वी हैव और रैपर, हमेशा की तरह we have a wrapper, this is it. अब ये रैपर काम करेगा नहीं, स्टाइल कंपोनेंट का झोल आने वाला है हमें, तो हम पहले ही इसको कर लेते हैं इम्पोर्ट, ठीक है। मैं चलता हूँ स्टाइल कंपोनेंट परफेक्ट, ठीक। यहाँ पे हम चलते हैं इस जगह पे, तो देखो गाइस क्या हो रहा है यहाँ पे, आ, सिंपल एक, एक कॉलम दो कॉलम, टोटल टू कॉलम्स है एंड जो मेरा पहला कॉलम है उसमें टोटल चार रोज है, तो बेसिकली दो डीप दो कॉलम एंड पहले कॉलम में चार रोज, तो कितना ज़्यादा सिंपल था ये, राइट। तो गाइस अब हमें यहाँ पे क्या करना है, हमारा जो पहला कॉलम है उसमें टोटल चार रोज है, ठीक है। एंड हमारा ये जो इमेज है बेसिकली ये जो भी हमने यूआरएल गेट की इसमें ऑलरेडी सिर्फ चार ही इमेज है, मैंने वो रखा हुआ है, सिर्फ चार ही रखा है हर एक में, ठीक है। तो देखो कैसे मुझे इस पहले कॉलम में चार रोज चाहिए, तो मैं ग्रिड चलता हूँ एंड मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ग्रिड फोर कॉलम। अभी आपको थोड़ा सा ये ग्रिड फोर कॉलम वो लग रहा होगा, बट बेसिकली वो रो में कन्वर्ट हो जाएगा, आप टेंशन मत लीजिए, ठीक है। सो दिस इज इट। अब यहाँ पे मुझे ये जो मेरा इमेज है, ठीक है, इसको क्या है, वो एक एरे है, राइट। तो मैं एक, एक काम करता हूँ, आई डोंट थिंक आपको थोड़ा सा वो लग रहा होगा यहाँ पे, तो ये जो मेरा इमेज है control shift and then alt, ठीक है, मैं यहाँ पे चलता हूँ। अब आपका जो है बहुत मज़ा आने वाला है। जब मैं अगर इस पर क्लिक करता हूँ तो मुझे फ़िलहाल इधर कुछ नहीं मिलेगा, मैं यहाँ पे चलूँगा, इसको इस तरीके से हटा रहा हूँ एंड ये देखिए मेरा जो इमेज है, ठीक है, ध्यान से देखिएगा, मुझे टोटल चार, एक दो तीन एंड देन चार, इस तरीके से मुझे चार इमेज मिल रहा है। तो ये एक के नीचे एक इस तरीके से आ जाएंगे। तो ये क्या एक एरे है, मैं अब इसको लूप में चलाने वाला हूँ, ठीक है। अब आपको पता चल जाएगा, अब आपको एरर नहीं आने वाला कुछ। तो, अ, इमेज डॉट मैप, ठीक है, इसके अंदर we have a call back function, this is it. And obviously हम सबको मालूम है इसमें करंट एलिमेंट होगा आपका पहले, then we have a index number, I रख देते हैं या इंडेक्स से लिख देते हैं, क्या जा रहा है, ठीक है। ठीक, अब ध्यान से देखना मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मुझे वो चार डेटा मिल रहा होगा one by one, so return perfect, ठीक है। इसके अंदर गाइस मैं क्या करता हूँ, मैंने ऑलवेज बोला कि after H T M L five, semantic layout बोला गया है, so we need to go with the figure tag, बहुत ईजी हो जाएगा इससे हमारे लिए काम करना। Then we have a image. अब ये जो मेरा सोर्स है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि मेरा जो करंट एलिमेंट होगा, ठीक है, डॉट, ये देखो मेरा जो करंट एलिमेंट मतलब ये मुझे पहला पूरा ये डेटा मुझे मिल चुका है, उसमें मुझे क्या चाहिए होगा, मुझे मेरा यूआरएल चाहिए होगा, एंड मुझे, अ, आईडी भी यहाँ पे है, एंड मेरे पास मेरा उसका नाम भी है, फाइल का नाम, ठीक है। तो मैं यहाँ पे current element dot U R L, alt आपको ऑलवेज रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। So current L M dot मैं यहाँ पे फाइल का नाम रखने वाला हूँ। अब आपको पता चल गया फाइल का नाम क्या है, ठीक है। एंड साथ ही साथ we have a class name इसका भी। सो क्लास नेम जो होगा गाइस मैं यहाँ पे रख देता हूँ बॉक्स इमेज स्टाइल रखा है मैंने। एंड ऐसा बोलते हैं कि गाइस आप जब भी मैप मेथड यूज़ करते हो you need to pass the key, तो मैं यहाँ पे की में जो है मेरा इंडेक्स पास कर दूंगा। हालांकि मैं ये जो, अ, आप देख सकते हो here we have I D, तो मैं आईडी भी पास कर सकता था यहाँ पे, बट इट्स ओके, फिलहाल, अ, इतना कोई प्रॉब्लम नहीं क्योंकि चार ही तो डेटा है यहाँ पे, राइट। सो इसको मैंने एज इट इज छोड़ दी। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड बूम गाइस सी, मुझे मेरा ये जो चारों के चारों इमेज मुझे यहाँ पे मिल चुका है। मुझे अब एक ये मेन वाला इमेज भी चाहिए होगा। तो देखिए गाइस बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, मैं चलता हूँ, ठीक, मैं अब सेकेंड, हाँ मेरा सेकेंड कॉलम लिख देता हूँ मैं कुछ इस तरीके से, सेकेंड कॉलम, ठीक है। मैं यहाँ पे ऑल राइट परफेक्ट, देखिए बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, क्लास लेता हूँ मेन स्क्रीन लिख के इस तरीके से मैं परफेक्ट, ठीक है। यहाँ पे मैं चल रहा हूँ। अब ऑब्वियसली मुझे इमेज लगेगा, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ मेरा जो इमेज है डॉट यूआरएल एंड वो इस तरीके से पहला, ठीक है, जो भी मेरा पहला इमेज, सॉरी वो एक एरे था ना, तो मुझे इस तरीके से लिखना पड़ेगा यहाँ पे, ठीक है। एंड ये जो पर्टिकुलर सेक्शन है यहाँ पे मैं चल के मेरा जो इमेज होगा, ठीक है, इमेज और डॉट अगेन जो पहला वाला एरे है उसका जो फाइल का नाम होगा वो, दिस इज इट, सिर्फ इतना लिखूंगा। एंड मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ तो गाइस आई थिंक कुछ तो वार्निंग हमें ये दे रहा है, एंड लेट्स सी क्या वार्निंग हमें मिल रहा है। सो गाइस अब आप देख सकते हो ये बता है can not read properties of undefined reading map, ठीक है। थोड़ी देर पहले आ गया था बट अब वार्निंग हमें आ रहा है। ये देखो गाइस अब हमें मिल भी नहीं रहा, हमें अनडिफाइंड आ रहा है। हमें ये जो पर्टिकुलर सेक्शन है वो यहाँ पे हमें अनडिफाइंड आ रहा है। लेट्स सी क्या प्रॉब्लम हो रहा है यहाँ पे, अनडिफाइंड रीडिंग मैप सेम चीज़ है। तो गाइस मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे बहुत क्लियर बताना चाहूँगा, अनडिफाइंड कब आता है? अनडिफाइंड तब आता है जब आप किसी चीज़ को डिफाइंड ही नहीं करते हो, राइट। हमने ऑलरेडी देखा difference between undefined and null. तो मैं अब आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, देखो ये जो पर्टिकुलर सेक्शन है इमेज, बेसिकली द मोमेंट हम यूआरएल के साथ गए, हम हमारा ये कांड हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे आपको इक्वल टू लिखना है सिंपल एंड डायरेक्टली uh, यहाँ पे मैं चलता हूँ। अगेन ये जो इमेज है वो एक एरे है, ठीक है। तो ये जो इमेज है गाइस वो एक एरे था, है कि नहीं। uh, तो बाय डिफॉल्ट हम इसकी एक डिफॉल्ट वैल्यू भी सेट कर सकते हैं, आपको मालूम है। तो मैं एक एम्प्टी एरे रख रहा हूँ एंड उसके अंदर uh, हमारे मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स थे, तो एरे ऑफ एन ऑब्जेक्ट, उसके अंदर गाइस मैं सिर्फ और सिर्फ मेरा ये जो यूआरएल है उसको मैं एम्प्टी सेट कर दूंगा इस तरीके से। सिर्फ मैं अगर इतना कर देता हूँ, अब इसको मैं एक बार रिफ्रेश करूँगा, सो लेट से क्या होता है, एंड बूम गाइस सी, ये ये देखो, मैं मुझे मतलब मेरा पूरा कंप्लीट मुझे मेरा डेटा आ गया यहाँ पे। तो सिर्फ हमें ये एक लाइन कोड लिखना था जहाँ पे हम जो अनडिफाइंड बोल रहा था, मैंने बाय डिफॉल्ट यहाँ पे डिफाइन कर दिया, it will be equal to this. अगर कुछ नहीं हो रहा है तो ये मिल जाएगा उसको सिंपल, ठीक है। uh, मैं इसको हटा रहा हूँ यहाँ से एंड देखिएगा इस कितनी ईजी मेरा काम हो गया। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि मैं इस पर क्लिक नहीं कर पा रहा हूँ। तो अब ऐसा क्या हो कि मैं इस पर क्लिक करूँ तो वो यहाँ पे आ जाए, इस पर क्लिक करूँ तो वो इमेज इधर आ जाए, इस पर क्लिक करूँ तो इधर पे आ जाए। तो देखो गाइस सब बहुत ज़्यादा सिंपल है। यहाँ पे ये जो मैं कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं स्पेसिफिक क्या बता रहा हूँ, मेरे जितने भी इमेजेस होंगे, सपोज अगर मैं यहाँ पे अब वन कर देता हूँ, हाँ अभी मैं बता रहा हूँ मेरे जितने भी, देखो देखो ये वाला इमेज यहाँ पे आ गया, तो मतलब आप समझ रहे हो, अगर इसको अगर मैं टू कर देता हूँ, इसको अगर मैं टू कर देता हूँ तो ये जो थर्ड वाला इमेज है मुझे यहाँ पे मिल रहा है। तो अब मुझे क्या चाहिए कि इस तरीके से ना करके अगर मैं इस पर क्लिक करूँ तो वो यहाँ पे ऐड हो जाए। तो गाइस अगेन ये आप क्या कर रहे हो कि स्टेट को चेंज कर रहे हो and now it's comes your state management. हम यूज रिड्यूसर हुक का यूज़ कर रहे हैं, लेकिन ये वाला जो काम है ये बच्चों वाला काम है। क्यों हम यूज रिड्यूसर को तंग करें, हम यूज़ करेंगे यूज स्टेट हुक। तो होगा ये कि हमारा जो मेन इमेज होगा, जब भी हम जिस पे भी क्लिक कर देंगे, स्टेट मैनेजमेंट आई मीन हमारा जो यूज स्टेट हुक में जो फंक्शनल कंपोनेंट है उसके थ्रू हम उसको करंट डेटा बना देंगे। आई मीन मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से देखना। सबसे टॉप पे चलते हैं, इसको मैं अब हटा रहा हूँ, इसकी हमें नीड नहीं है कंसोल की, ठीक है। सो कॉन्स्ट यहाँ पे गाइस मेन इमेज लिख देता हूँ मैं, कॉमा सेट मेन इमेज कर देता हूँ and will be equal to use state hook, ठीक है। एंड दिस इज इट. अभी काम नहीं करेगा, अनडिफाइंड बताएगा अगेन ये भी, तो यहाँ पे उसको मैं कर देता हूँ डिफाइंड, ठीक है। ऑलराइट, अब मुझे सबसे पहले क्या चाहिए कि यहाँ पे ये जो पर्टिकुलर सेक्शन आपको दिख रहा है इसको मैं कॉपी करूँगा, यहाँ पे पेस्ट एंड मैं जीरो पास कर दूंगा। मतलब हमारा ये जो यूज स्टेट हुक है उसके अंदर ये जो मेरा मेन इमेज स्टेट वेरिएबल है उसमें मेरा जो पहला इमेज, आई मीन इमेजेस में टोटल चार ऑब्जेक्ट्स थे, उसमें से जो सबसे पहला वाला ऑब्जेक्ट है वो मैंने मेन इमेज को पास कर दिया है। तो कल के दिन अब मैं इस पर्टिकुलर सेक्शन के बदले मैं इस तरीके से कर सकता हूँ main image dot U R L. It means वही है, मेरा जो इमेज स्क्वायर ब्रैकेट में मैंने जो जीरो लिखा था, एटलीस्ट इतना लिखूंगा तो मुझे वापस से ये मिल गया। थोड़ी सी तरक्की। अब आप इसमें ये नहीं बोल सकते H T M L C S S, इसमें मैंने रिएक्ट यूज़ किया, ठीक है।
ऑल राइट परफेक्ट। अब बस किसी तरीके से आपको ये मालूम है कि यहाँ पे ये जो आप देख सकते हो, ऑल राइट कहाँ गया ये सेट मेन इमेज में अगर मैं कुछ भी चेंज कर देता हूँ तो मेन इमेज के लिए वो करंट अपडेटेड डेटा कहलाएगा एंड वो इसको करंट डेटा नहीं मानेगा। तो एक बार ट्राई कर लेते। तो अगर सपोज ये जो यहाँ पे मैं चलता हूँ, अब ट्राई क्या करना है, बेसिकली एक पे अप्लाई करूँगा तो सब पे होने वाला है। तो ऑन क्लिक हम ये जो इवेंट इसको कॉल करते हैं यहाँ पे, ठीक है, ऑन क्लिक, ठीक है, फैट एरो फंक्शन पे हम चलते हैं। यहाँ पे सेट मेन इमेज एंड जब भी कोई इस पे करेगा क्लिक तो ये जो मेरा current element dot U R L है, ठीक है, सिर्फ इसको मैं पास कर देता हूँ, वो भी नहीं सिर्फ करंट एलिमेंट। तो गाइस सिर्फ इतना ही करना है कि जिस पे भी क्लिक करेंगे तो वो जो करंट एलिमेंट है उसको मैंने सेट मेन इमेज में पास कर दिया। इट मीन्स कि जो भी मेरा चार ऑब्जेक्ट में से जो भी मेरा करंट ऑब्जेक्ट रहा होगा, अब हमारा ये जो माई मेन इमेज है उसने उसको गेट कर लिया है एंड उसका जो भी यूआरएल होगा वो हमें एज अ मेन इमेज दिखाई देगा, ठीक है। ये देखो एंड बूम गाइस, सी ये देखिए कितनी ईजिली मेरा काम हो गया है। देखो गाइस अभी मैंने रिएक्ट के थ्रू किया, हम कितनी ईजिली हमने ये देखो, आपको लगा होगा यार क्या कैसे होता होगा, लेकिन कितना ईजी था, कुछ नहीं करना पड़ा एंड बस एक लाइन का कोड ऑन क्लिक में एंड हमारा काम हो गया। बस एक चीज़ अब ये रह गया गाइस, ये परफेक्टली सेंटर में नहीं है, वर्टिकली, ठीक है। तो मुझे एक बार ये देखना है कि या ये ऐसा क्यों दिखा रहा है। ऑल राइट, अगर इस पर हम चलते हैं, ये जो पर्टिकुलर सेक्शन है इसके अंदर मैं चल रहा हूँ, ये देखिए गाइस इस तरीके से डी पे ये हमारा पहला पोर्शन है। यहाँ पे अगर मैं गाइस इसका अलाइन आइटम सेंटर कर देता हूँ तो इतना कुछ पता चल नहीं रहा है। डिस्प्ले फ्लैक्स परफेक्ट, देखिए guys display flex and align item center the moment मैंने कर दिया, ये परफेक्टली सेंटर में आ गया, ठीक है। लेकिन मैंने वो कहाँ किया होगा मेरे को अब वो देखना है। <laughs> मतलब मैंने ऑनलाइन तो कर दिया बट इन रियलिटी में मैंने कहाँ पे किया होगा वो देखते हैं। Product image, all right, product image. तो गाइस देखने वाली बात ये कि वो हमारे <laughs> फाइल में तो है ही नहीं वो, एंड आई जस्ट रियलाइज कि ये तो हम यहाँ से पास कर रहे थे ना, ये देखो ना प्रोडक्ट इमेजेस, ठीक है। सो कहीं पे मैंने ऑल राइट इसको तो मैंने कभी यूज़ ही नहीं किया, तो मैं यहाँ पे चलता हूँ एकदम बॉटम पे, प्रोडक्ट डेटा इमेजेस पहले आता है। सो ऑल राइट, ठीक, यहाँ पे मैं चलता हूँ प्रोडक्ट इमेजेस। देखा गाइस कितना ईजी है। वंस अगर आप H T M L C S S master कर लेते हो देन बस कुछ पलों का ये देखो डिस्प्ले मैं चलता हूँ यहाँ पे, वी एक second, display flex align item center, this is it. बस इतना करना था, बट हमने कुछ मिस्टेक की है, नहीं नहीं अब नहीं, वो एरर चला गया। सो गाइस एंड देखिए कितनी इजीली मेरा काम हो गया। अब मैं चाहूँ जितना भी डेटा यहाँ पे एंटर करूँगा ये ऑलवेज मुझे वर्टिकली सेंटर में मिलने वाला है। एंड ये देखिए एंड द बेस्ट पार्ट ये है कि अभी वॉच मुझे मिल रहा है सबसे पहले। अगर मैं इस घड़ी पे क्लिक करूंगा आईफोन 10 में तो मुझे आईफोन 10 सबसे पहले मिलेगा। एसेसरीज पे क्लिक करूंगा तो ऑलवेज एसेसरीज सबसे पहले होगा एंड ऑलवेज हमें सेंटर में दिखाई देगा। So guys this is it, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। एंड आई रियली होप आपको वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा एंड आपको इतना जो पेज है ये इसका पूरा आइडिया आ गया होगा कि ये किस तरीके से हो रहा है एंड ये जो ऑन क्लिक तो कितना ज़्यादा सिंपल था, राइट। सो गाइस आपको वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताना। इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दीजिएगा। Source code बिल्कुल फ्री है, कमेंट एंड डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। एंड बताना चाहूँगा गाइस हम बहुत करीब है 5 लाख सब्सक्राइबर के। सो गाइस अभी तक अगर आप वीडियो देख रहे हो एंड अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं आगे और ऐसे ऑसम वीडियोस लेके आने वाला हूँ जो आपको और भी ज़्यादा मजा आएगा, आपको और भी ज़्यादा सीखने मिलेगा। एंड Source code तो मैं बिल्कुल फ्री में दे रहा हूँ, तो गाइस उस नाते भी प्लीज़ कर दीजिएगा, ठीक है। ऑलराइट गाइस, तो अभी आपको मिलता हूँ कल के वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.